नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों कवन सुकाज कठिन जग माही जो नहीं हो एतात तुम पाही जी हाँ दोस्तों ऐसा कौन सा कार्य है जो पवन पुत्र हर्मान से नहीं हो सकता तो चले दोस्तों आज मैं आपके लिए एक स्वाड श्टोरी लेके आया हूँ अपने सिक्स मंत के योगा कोड़ जो मैंने किया था देव संस्क्रीटी भी सुविध ज्याले हरिद्वार से जिहां दोस्तों बहुत इंटरस्टिंग श्टोरी देगी आपको सुनकर बहुत थेरपीस थी क्या मैंने वहाँ पर सीखा सब आपको आज इस वीडियो में दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिएगा और देखने के बाद लाइक शेर सब्सक्राइब तो दोस्तों करिए गई इतना तो कर सकते हैं तो चले दोस्तों शुरू करते हैं सबसे पहले दोस्तो श्चे काउं्स कॉन्ट मेंटनर में दोस्तों शुरू के वाहां पर गया उसके पैसे ने क्लिए काउंटर में गये तो काउंटर में जाते हैं क्या होता है कि मैं अब धूंगर क्या होगा तो मैंने का यार अब क्या होगा तो उन्होंने एकदम से उनके मूझ से निकला कि भाई वेटा तुम टेंशन मतलो तुम फॉरो तुमारा स्लेक्शन हो जाएगा तो मैं तुरन घर आता हूं मैं जल्दी अपना फॉर्म करता हूं अमाउंट पे करता हूं और सेंड कर देता मिखता है और आपका इंटर्व्य हो जाता है का आगे चलते चलते क्या होता है दोस्तों कि मेरा इंटर्वियु भी हो जाता है मौर्निंग में फिर योगा हमारा कमल सर की क्लाश चलती थी हमारे टीचर्स थे बहुत ही अच्छे योगा चारिया थे जिनके सानिध्या में बहुत कुछ सीखने को मिला और ऐसा चलते चलते फिर दोस्तों यह दो महिने भी निकल गए अब आपको बताई यह ऑनलाइन किसी को विन नियान सकता आदमे की कौन कैसा है किस इसे बात होती थी इसको जच कर लिते थे तो अजह सब कुछ हुआ WREST स्टिंग में बहुत सारे ångयकली किरल को ने मेरे बारे में भी सोचा कि आरे कैसा है मैने भी सोचा होगा तो यह सब होताए दोस्तों फिर फाइनली हम जाते हैं DSVV हमारा campus होता है start और हम पहुंसते हैं DSVV और दोस्तों वहाँ जाने के लिए सबसे पहले हमने खरीदा विस्तर और अपनी general need of accessories और फिर वहाँ पहुंसते ही दोस्तों अंदर घुसे first day of DSVV start होता है हम campus में घूम रहे होते वहाँ पर दोस्तों क्या है कि फोन अलाओड नहीं कर सकते तो मेरे साथ क्या हो दोस्तों मैं वहाँ जनरल सब हम friends campus घूम रहे थे हमारे साथ कोई teacher भी ते तो जहां पर हमारा वाडन का exact मतलब जहां पर हमारे DSV के head button रहते थे मेरे को एकदम से call आया औ और first day में दोस्तों मेरा phone क्या हो गया ले लिया गया और मुझे 500 को चलान बनना पड़ा दोस्तों उसकी दिन तो वह भी हुआ मेरे साथ फिर उसके बाद तीन चार दिन तक phone उनके पास रहा अनना बिना phone के रहा और फिर 500 रुपे का चलान भरके फिर phone मुझे वापस मिला उ दोस्तों DSP भी एक बहुत ही अच्छा campus हो सकता है किसी भी study करने के लिए योगा के लिए नहीं अगर आपको mass communication करना है या आपको IT करनी है या कुछ भी आपको करना है वहां पर बहुत सारे courses available है तो आपके लिए वह एक perfect place हो सकता है दोस्तों hardware में location है तो दोस्तों वहां प परंपरा बनाई है गुरु शिष्य की परंपरा दोस्तों वह परंपरा जो है आज भी उसी प्रकार से चल रही है जिस प्रकार से गुरु देप के सानिध्या में चल रही थी जिया दोस्तों बहुत ही एक अच्छा environment बना रहा है टीचर्स ने इकदम बच्चों के साथ कैसे बिहेव करना है बच्चों को किस तरीके से ट्रिट करना है किस तरीके से बच्चे सीख सकते हैं यह सब चीजे वहां पर हमें सिखाई जाती है और योगा का असली मतलब दोस्तों जुड़ना सीखते हैं गुसरे से तो वहां पर दोस्तों हमने जुड़ना सीखा अध्यात्म से जुड़ना सीखा एक दूसरे से जुड़ना सीखा बहुत ही अच्छे एक्सपिरियंस रहे और दोस्तों एक्सपिरियंस तो रहे रहे अच्छे दोस्त भी बने हैं अच्छे वहाँ पर हमें भूलते ना सिक्षा मिलती है वैसे मनुष्य होता है तो वहाँ पर सिक्षा मिली at the end दोस्तों पता भी नहीं चला फोर मन्स का कि कैसे वहां पर निकल रहे हैं नहीं फ्रेंड्स बने ये मजे किये प्रैंक किये वहां पर और बहुत सारी चीजे हैपनिंग सुई दोस्तों तो अगर आप अगर आप अवराल की में हुआ हैं यहां का जाय है वहाइसएं दोस्तों कर दी यह थी मेरी यूपा से पर्श्ट की हमीरे साथ खीक है तो वह भी हम ने सीखा और अभी हमारा रिजल्ट भी आ चुका है दोस्तों और आप सभी की किरपा से फर्ष्ट पोजिशन आई यह तो अच्छा लगा दोस्तों वहां पर पढ़ाई करके मैं तो सोच रहा था कि अगर दूसरा मौका भी मिलता तो मैं शायद वहां जाता पर दोस्तों समय-समय की बात है जहां जैसे लिखाए दोस्तों तो यह था मेरे डीएस्वी का एक्सपिरियंस आप सभी को अच्छा लगा होगा तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें दन्याव